क्या बीस्ट देगे जर्सी और KGF Chapter 2 को ठक कर आखिर कितनी स्क्रीन्स पर रिलीज होने जा रही है बीस्ट हेलो फ्रेंड्स आप देखें बॉलीग्राफ स्टूडियोज मेल सोरी का जयार दोस्तों साउथ इंडियन इंडस्ट्री इस वक्त धमा के कर रही है पूरे देश में उनका डंका बच रहा है चाहे ट्रिपल आर हो या फिर KGF Chapter 2 साउथ सुपस्ट्रास की फैन फोलिंग काफी तेजी से बढ़ रही है और हिंदी दर्शक उनको काफी प्यार दे रहे है इसके अलावा तमिल सुपस्ट्रार विजय भी अब चर्चा में है जिन्होंने फिल्म मास्चर के साथ भारतिय सिनेमा की पहली हिट फिल्म दी थी जो कोरोना महामारी की दौरान रिलीस हुई थी ऐसे में उनके अपकमिंग फिल्म बीस्ट काफी चर्चा में है और इस फिल्म से मेकर्स को उमीद जबरदस्त है ट्रेलर कुछ दिन पहले जारी किया गया था और इसने फिल्म के लिए चर्चा को और भी जादा बढ़ा दिया बीस्ट का हिंदी वजजन यू एफे मुवीज द्वारा जारी किया गया और डिस्ट्रिब्यूटर्स ने कहा कि ये फिल्म जो है वो 600 से 700 स्क्रीन्स पर रिलीस होने जा रही है इतनी स्क्रीन्स पर रिलीस होने के बाद धमा करते हैं आज ये बात सामदे आई कि मेकर इस फिल्म का हिंदी वजजन सिनेमा घरों में रिलीस करेंगे वहीं दोस्तों आपको बढ़ा दे कि हिंदी में इसका टाइटल रॉर रखा गया है मज़े की बात ये है कि बीस्ट का हिंदी वजजन 13 से 14 अपरियल को आएगा यानि कि बहु इसे सितारे हैं जो इस साल हिंदी दर्शकों का दिल जीतने के लिए तयार है और कई धमाकों के साथ लगा तर आ रहे हैं इस महीं ये ये 64 के जीएफ चैप्टर टू रिलीस होनी है उमीर है कि फिल्म कमाई के सारे रिकॉर्ड तोड़ेगी इस फिल्म में संजेदद और सालापती विजय तीनों के अलग अलग अपनी अपनी तगड़ी तगड़ी फैन फॉलोइंग है और आपको दादे कि के जीएफ चैप्टर टू का भी उसे साथ देखा जाए तो मोस्ट अवेटेट फिल्म है बहुत रादा इंतजार हो रहा है तो कहीं से ये नहीं कार जा स लगता कि कौनसे फिल्म आगे निकलेगी ये सिर्फ ओडियंस के मूट पर डिपेंड है बीस्ट की बात करें तो ये फिल्म जो है वो साउथ के अलावा सारी भार्षा में रडीस होगी तमिल, तिल्ग, हिंदी, इमल्यालम, बैन इंडिया फिल्म है अब देखना होगा क्या आने वाले टाइम में बॉक्स ओफिस पर कितना बड़ा तहल का मचेगा आपको क्या लगता है तीनों फिर में टकराएंगी कौन आगे जाएगी नीचे कॉमें सेक्शन में बताईएगा और इसी तरह के दूश्य अपडेट्स के लिए सब्स्क्राइब करिएगा हमारी चैन